उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल में Ankita Bhandari मर्डर केस में आरोपी भाजपा नेता के बेटे का Resort ढा दिया गया है। मुख्यमंत्री Pushkar singh dhami के निर्देश पर शुक्रवार रात को आरोपी पुलकित आर्या के Resort पर बुलडोजर चलाया गया है। नमस्कार, मेरा नाम काजल है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Equality News. और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर ले। आपको बता दें कि पुलकित राज्य के पूर्व मंत्री विनोद आर्या का बेटा है। दरअसल 19 साल की Ankita Bhandari उसके Resort में रिसेप्शनिस्ट थी और वो अनैतिक गतिविधियों का खुलासा करने की धमकी देने पर आरोपियों ने उसकी वहां हत्या कर दी। बता दें कि इस मामले में पुलकित के साथ उसके दो साथी अंकित उर्फ पुलकित गुप्ता और सौरभ भास्कर भी अरेस्ट हुए हैं। वही बता दें कि पुलकित आर्या हाई प्रोफाइल सियासी परिवार से ताल्लुक रखता है। उसके पिता विनोद आर्या भाजपा नेता है और उत्तराखंड सरकार में मंत्री रह चुके हैं। वो भाजपा ओबीसी मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य और यूपी के सह प्रभारी है। उसके भाई अंकित आर्य उत्तराखंड ओबीसी कल्याण आयोग के उपाध्यक्ष हैं और उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा मिला हुआ है। यही वजह रही कि पूरे मामले में सीएम धामी को दखल देना पड़ा।
ये बहुत दुखद घटना है, बहुत जघन्य अपराध है और पुलिस अपना काम कर रही है। गिरफ्तारियों को लेकर पुलिस ने आगे सारे काम किए हैं और ऐसी जो जघन्य घटनाएं हैं उस पर जितनी कठोर कार्रवाई हो सकती है उस पर कठोर से कठोर कार्रवाई होगी। अपराधी चाहे कोई भी हो, किसी भी सीमा तक जाकर हम इसको पूरी तरह से जो न्याय है उसके सिद्धांत पर चलते हुए अपना काम करेंगे, पुलिस अपना काम करेगी।
चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर अंकिता के साथ ऐसा हुआ क्या था। दरअसल अंकिता 18 और 19 सितंबर से गायब थी। इसके बाद उसके पिता ने Resort पहुंचकर कर्मचारियों से पूछताछ की थी, लेकिन बेटी का पता नहीं चलने पर अंकिता के परिवार ने गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। बता दें कि सोशल मीडिया पर भी उसकी तलाशी के लिए कैंपेन चल रहा था। वहीं पुलिस ने शक के आधार पर पुलकित से पूछताछ भी की थी। साथ ही आरोपी ने अंकिता को गंगा में ढकेल देने की बात को भी कबूल कर लिया है। इसके बाद रेस्क्यू एजेंसी ने अंकिता का शव चिला पावर हाउस के पास एक नहर से बरामद किया था। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक Ankita Bhandari के लापता होने की सूचना 18 सितंबर को दी गई थी। जांच में पता चला है कि अंकिता 17 सितंबर की रात करीब 8 बजे पुलकित आर्या, उसके Resort मैनेजर सौरभ भास्कर और अंकित उर्फ पुलकित गुप्ता के साथ ऋषिकेश गई थी। वापस आते समय तीनों आरोपी चिला रोड के किनारे शराब पीने के लिए रुके और अंकिता उनके ड्रिंक्स खत्म होने का इंतजार कर रही थी। शराब पीने के बाद तीनों लड़की से झगड़ने लगे। सूत्रों की माने तो अंकिता ने पुलकित के Resort में अनैतिक गतिविधियां चलने का विरोध किया था। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी कहा जा रहा है कि तीनों अंकिता पर अनैतिक गतिविधियों में शामिल होने का दबाव डाल रहे थे।
इस पर अंकिता ने धमकी दी थी कि वो सभी को बता देगी कि पुलकित उस पर Resort के कस्टमर्स के साथ शारीरिक संबंध बनाने का दबाव बनाता है। इस बात से गुस्साए पुलकित और उसके साथियों ने लड़की को नहर में ढकेल दिया। बता दें कि पुलिस ने शुक्रवार को पुलकित, अंकित और सौरभ को कोर्ट में पेश किया है, जहां से तीनों को 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। वहीं अंकिता का शव मिलने के बाद आरोपियों पर हत्या और साक्ष्य छिपाने की धाराएं भी बढ़ा दी गई है। मामले का खुलासा होने के बाद शुक्रवार को पुलिस ने Resort सील कर दिया है। साथ ही इसके बाद स्थानीय लोगों ने पुलकित आर्या के Resort में भी तोड़फोड़ की है। आए दिन लड़कियों के साथ ऐसी घटनाएं होने की खबर सामने आती रहती है। अब सवाल ये है कि क्या सच में किसी की जान लेना आजकल इतना आसान है? अब इस विषय पर आखिर आपकी क्या राय है, हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। अभी के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News। खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।